तो आज जिनर में बनाया गया है टारू पोटेटू, आर्बी पोटेटू, यह यम पोटेटू, कुछ भी कहिए आप लोग मतलब थाबा दिया, बोलते हैं हम लोग तो थाबा दिया के साथ बेंबू शोट्स यह बन चुका है और आज फिर से बन रहा है कल्टिवेटेट ओएस्टर मास्रूम, जो हम लोग बोलते हैं मिखमो थोड़ी देर बाद बन जाएगा अभी मिल्क गरम करके पापा को देने हैं, उसके बाद मैं बनाऊंगी रेड ड्राइ चिल्ली बर्ता, फर्मांटेट फिश और ओनियन ऐनियन का यहाल है मतलब अच्छा ही हाल चिल्का निकाला गया ला इसको दोगे सुखनी के लिए रग दिया गया है फिर इसको roast कर लिया जाएगा फिर fermented fish भी roast किया जाएगा फिर इसके बाद इसको mixer grinder में grind कर लिया जाएगा पेस्ट बना लिया जाएगा फिर हो जाएगा हम लोग का अभी नूडल्स मतलब खाते हो कभी कभाहर खाती हो मेरी डायट में अभी नूडल्स नहीं है तो फिर इसको तो फेग दिया जाएगा कून खाएगा पापा भी नहीं खाते है और ये कल बनाई गई थी न ये अभी तक है बहुत सारा पापा भी खम खाते हैं सिर्फ अभी ने खाए मैंने भी थोड़ा सा खाए तो गरम करके रख दूंगी यहां डो बना के रखा गया है अभी आएंगे तो गरम गरम रोटी बना की दूंगी राइस चनानी पड़ेगी हाँ डाइस नहीं है खत्म दूपेर जो बनाएगे थी वह खत्म थोड़ा सा करके बनाई तो अभी दीनर में पापा इन मेरे लेती हुँ तो फृि राइस बनानी होगी पापा को मिल्क देकर आती हू पापा ने मना कर दिया कि शुगर मतलब शुगर नहीं एंशुर मतलब रवैंट नहीं किया जाए उनके मिल्क में तो फिर मैंने शुगर-free-powder एट कर दिया है अभी शुगार-free-powder भी उनको पसंद नहीं है एंचेयर भी पसंद नहीं है क्या पसंद है पता नहीं मिल्क भी नहीं पेना चाते हैं ऐसे जबरदस्ते पिलाने करती है शुगर घर में मैंने ही नहीं लाई जान बूच करके शुगर ज्यादा खाना हो रहा है आर्टिफिशिल शुगर ना वैसे शुगर फ्री पाउडर भी इतना अच्छा तो नहीं है मैं तो बीना शुगर की भी दें सकती हूँ लेकिन घर वाले नहीं रह सकते तो पापा को मैं मिल्क दे कराती हूँ चलिए फिर मास्चूम भी बन चुका है अभी सिर्फ मोश दें बनाने बाकी है मोश कुथी मोशी दें मैंने कि ड्राई चिली बढ़ता हाँ गेस खतम होने वाला है आई है खतम हो जाओ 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 राइस बन चुका है रोटी भी बना लिया है एक पापा को देखर आती हूँ तो आज के लिए इतना ही एकल फिर मिलते है तिल देन बाबा और गुट नाइट जुट नाइस बना लिए एक पापा को दोड़ा है